चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फंक्शन का क्वेश्चन है ना, लेट एफ एक्स बराबर दे रखा है अपने को लॉग में और साइन इनवर्स और कॉस इनवर्स है ना। तो डोमेन पूछा है, डोमेन ऑफ एफ एक्स दे रखा है अपने को अल्फा टू बीटा, तो अल्फा बीटा को कैलकुलेट करना है अपने को, है ना, वैल्यू को। तो बहुत सिंपल सा ही प्रॉब्लम है। लॉग में अपन डोमेन तो इजीली जानते हैं कि लॉग में कोई फंक्शन का डिफाइंड होता है जब वो पॉजिटिव होना चाहिए, कोई भी नंबर पॉजिटिव होना चाहिए ना। साइन इनवर्स में अपन जानते हैं माइनस वन से वन होना चाहिए और कॉस में भी ये माइनस वन से वन होना चाहिए। तीनों का इंडिविजुअल सॉल्व करेंगे और फिर अपन इंटरसेक्शन पॉइंट ले लेंगे तो अल्फा बीटा मिल जाएगा ना। चलिए सॉल्व करते हैं। तो इसके लिए क्या आना चाहिए बच्चों कि फोर एक्स स्क्वायर है ना, four x square plus eleven x plus nine should be क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, greater than zero for every x belongs to R के लिए ना, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। अपने को एक्स की वैल्यू निकालनी है जिससे ये ग्रेटर देन जीरो आ जाए। एक्स बिलोंग्स टू आर नहीं देखना क्या मिलता है, ये बात है ना। इसको सोल्व करना है अपने को, ग्रेटर देन जीरो के लिए एक्स फाइंड करना है, ठीक है। अब यहाँ देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसका फैक्टराइज देखते हैं अपन। तो डी निकालना है, इसका डी कैसा है, तो b square one twenty one minus four a c, तो ये आ रहा है one twenty one minus sixty nine या वन फोर्टी फोर, यानी नेगेटिव है, तो d is less than zero है। किसी भी क्वाड्रेटिक का डी नेगेटिव मतलब वो क्वाड्रेटिक ऑलवेज पॉजिटिव है। तो यहां से बोल सकते हैं अपन की four x square plus eleven x plus nine is greater than zero for every x belongs to R. तो यहां से क्या मिला अपने को, एक्स बिलोंग्स टू आर के लिए पॉजिटिव है, तो सारी वैल्यूज इसको सेटिस्फाई करेगी। ओके, तो इसके लिए लॉग वाले के लिए निकालिए। अब देखिए सेकंड फंक्शन के लिए बात करते हैं अपन इनवर्स वाले के लिए। तो ये क्या होना चाहिए, इनवर्स में अपन जानते हैं माइनस वन से वन के बीच में होना चाहिए। तो इसके लिए अपन minus one four x plus three should be less than one. X find कर लें, थ्री को सब्ट्रैक्ट कर देता हूं तो minus four four x minus two, four से डिवाइड कर दे तो minus one x minus one by two. तो ये सेकंड मिला अपने को ना। और थर्ड फंक्शन है अपने पास कॉस इनवर्स में, ये भी कब होता है डिफाइंड, ये भी माइनस वन से वन होना चाहिए कॉस इनवर्स के लिए। तो ये भी माइनस वन से one, tan x plus six by three less than one, three से मल्टीप्लाई कर दें पहले तो टेन एक्स प्लस सिक्स, अब सिक्स को सब्ट्रैक्ट कर देते तो minus nine minus three, ten से डिवाइड कर दे तो minus nine by ten x और माइनस थ्री बाई टेन, ये थर्ड है। अब तीनों का इंटरसेक्शन ले देखो, फर्स्ट में तो एक्स बिलोंग्स टू आर है, सेकंड में माइनस वन से माइनस वन बाई टू है और थर्ड में नाइन बाई टेन से माइनस नाइन बाई टेन से माइनस थ्री बाई टेन है अपने पास। तो दोनों का तीनों का इंटरसेक्शन ले लेते हैं। तो x जो होगा अपने पास इंटरसेक्शन होगा first intersection second intersection third. तो फर्स्ट में तो आर है, सेकंड और थर्ड का होगा। तो क्या है देखो इसमें डायरेक्ट दिख रहा है, नहीं दिखे तो अपन नंबर लाइन से ले सकते हैं, लेकिन इसमें पता लग रहा है माइनस वन से बड़ा है, इसमें माइनस नाइन बाई टेन से बड़ा है, तो क्या आएगा अपने पास x belongs to minus nine by ten और माइनस वन बाई टू और माइनस, तो ये क्या होगा अपने पास माइनस पॉइंट जीरो फाइव और ये माइनस नाइन बाई टेन है, तो ये कितना आएगा माइनस वन बाई टू। तो अल्फा मिल गया अपने को, तो यहां से बोल सकते हैं हम अल्फा बराबर माइनस नाइन बाई टेन और beta equal to minus half. अपने को निकालना है ten times alpha minus beta, तो इजीली कैलकुलेट कर सकते हो आप उसको, अल्फा माइनस बीटा का मोड, तो ten into alpha minus nine by ten और ये माइनस हाफ तो प्लस हो जाएगा, का मोड निकालना है ना, तो ये माइनस नाइन प्लस फाइव तो माइनस फोर आएगा, तो मोड बाहर जाएगा तो फोर आएगा। ओके, तो एक सिंपल सा प्रॉब्लम था जो सभी बच्चे जानते हैं डोमेन को फाइंड करना इजीली, तो आंसर है इसका थर्ड है ना। ओके, तो नेक्स्ट प्रॉब्लम पे आते हैं, एक इजी प्रॉब्लम था ये, बनना चाहिए था हर बच्चे से, है ना। देखो नेगेशन ऑफ द स्टेटमेंट पूछ रहा है ना, तो मैथमेटिकल रीजनिंग का क्वेश्चन भी डेफिनेट बन ही जाता है ना, बहुत सारे मेथड्स होते हैं अपने पास निकालने के, कुछ नहीं आ रहा है तो फिर अपन ट्रूथ टेबल से तो बना ही सकते हैं, अदरवाइज एल्जेब्रा है, सेट थ्योरी से भी कर सकते हैं अपन। तो ए कोई स्टेटमेंट दे रखा है पी, ये इसका अपने को नेगेशन फाइंड करना है। तो पहले इस स्टेटमेंट को सिंप्लीफाई कर लेते हैं, क्या है अपने पास। तो ये कोई स्टेटमेंट दे रखा है P and Q and negation of P और Q। Okay, अब देखिए यहाँ पर P and ये Q है ना, तो ये दोनों को अपन इंटरचेंज कर ही सकते हैं ना। तो यहाँ अपन Q and P and negation of P और Q, अब डिस्ट्रीब्यूशन लॉ लगा दें अपन क्यू एंड, तो इसमें डिस्ट्रीब्यूशन लॉ कर दें P and negation of P, P and negation of P और पी एंड क्यू। देखिए P and negation of P क्या होता है, दोनों में कॉमन तो कुछ है ही नहीं, तो ये तो सी या एफ लिख सकते हैं अपन, तो क्यू एंड ये एफ या सी लिख सकते हैं, पी एंड क्यू। अब इसके साथ इंटरसेक्शन लेंगे, इसमें तो फाइव है <coughs> तो ये पी एंड क्यू तो यही आएगा, तो Q and P and Q। अब दोनों में एंड लगाना है अपने पास, इसमें तो पी एंड क्यू दोनों कॉमन है, इसमें क्यू है, तो क्या आएगा ये this is equivalent to P and Q आएगा ना। तो जो स्टेटमेंट दे रखा था अपने को वो है क्या, इस किसके इक्विवेलेंट है, पी एंड क्यू के, लेकिन अपने को पूछा क्या है इसमें नेगेशंस, तो नेगेशंस पूछा है ना। तो नाउ जो स्टेटमेंट है इसका नेगेशन पूछा है, तो ये अपने पास इसका नेगेशन पी एंड क्यू पूछ रहा है, तो नेगेशन ऑफ पी और नेगेशन ऑफ क्यू बोल सकता है। तो नेगेशन ऑफ पी और नेगेशन ऑफ क्यू, या ऐसा भी लिख सकता था, लेकिन ऑप्शन में ऐसा गिवन है ना, तो ऑप्शन थ्री है। तो सिंपल क्वेश्चन है एक, है ना, मैथमेटिकल रीजनिंग डेफिनेट बन ही जाता है लगभग। तो नेक्स्ट प्रॉब्लम पे आते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, सीक्वेंस एंड सीरीज का क्वेश्चन है ना। तो देखिए सीक्वेंस सीरीज में थोड़ा सा बस देखने में ऐसा लग रहा है कि क्या अपने को बिठाना है इसमें, कि सीक्वेंस इस हिसाब से बिठाना है। One by two minus one by three, कुछ सीक्वेंस पता लग रहा है आपको देखकर, या वन बाई टू का स्क्वायर, या one by two one by three one by three का स्क्वायर, वन बाई टू का क्यूब, वन बाई टू का है ना cube, one by two, one by three. <coughs> कुछ प्रॉब्लम लग रहा है लेकिन मेरे को, है ना, क्योंकि सिमिलरिटी नजर नहीं आ रही। तो यहाँ पर टू होना चाहिए ना, स्क्वायर होना चाहिए, ये है ना, प्रिंटिंग एरर है। तो वन बाई टू कर लीजिए यहाँ पर, वन बाई टू का स्क्वायर टू, क्योंकि यहाँ देखकर पता लग रहा है ना वन बाई टू का क्यूब है, तो यहाँ ये भी क्यूब है, तो यहाँ स्क्वायर होना ही चाहिए, तो यहाँ स्क्वायर होना चाहिए ना, ये प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई अपनी। तो यहाँ वन बाई टू का स्क्वायर है ना, पर यहाँ थोड़ा सा माइनस लग रहा है ना, तो क्या करना है अपने को, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर ले, कुछ सिमिलर वे में बना ले। तो यहाँ क्या कर दूं मैं, वन बाई टू और प्लस प्लस वन बाई थ्री के लिए आता हूं मैं, तो ये one by two plus one by three, तो क्या करूं मैं वन बाई थ्री को ऐड कर दूंगा और सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। तो सब्ट्रैक्ट करूंगा तो एक पहले से मेरे पास और एक और सब्ट्रैक्ट हो जाएगी मेरे पास, तो दो हो जाएगी। तो पहले मैं ये सीरीज लिख लेता हूं, प्लस वन बाई टू का square plus one by two one by three plus one by three का स्क्वायर, ओके। ऐसे ही वन बाई टू का क्यूब प्लस वन बाई टू का square into three plus one by two into three का स्क्वायर प्लस वन बाई थ्री का क्यूब। ऐसे ही चल रहा है ना सीरीज, अप टू इनफाइनाइट तक जा रहा है ना। अब अपने क्या ये टर्म्स मैंने सब्ट्रैक्ट करा था, तो यहाँ पर मैंने प्लस के वन बाई थ्री एड कर दिया, तो एक बार सब्ट्रैक्ट करूंगा तो कितना हो जाएगा वन बाई थ्री और वन बाई थ्री, तो minus two by three subtract हो जाएगा टोटल में से। इसको बाद में अपन ऐड कर देंगे ना। तो जो ये आएगा इसका सम वो किसके इक्वल इक्वल दे रखा है अपने को, अल्फा बाई बीटा की दे रखा है, तो बाद में उसको कैलकुलेट कर लेंगे। तो देखिए अब तो सीरीज कुछ दिख रहा होगा, तो क्या करूं मैं, देखो वन बाई टू को मैं एज्यूम कर लेता हूं, let x equal to one by two को x मान लिया एंड वन बाई थ्री को y equal to one by three मान लिया ना। तो क्या इक्वेशन हो जाएगी अपने पास, तो ये हो जाएगा अपने पास x प्लस वाई, ये बनेगा मेरे पास x square plus x y plus y square, ये बनेगा x cube plus x square y plus x y square plus y cube. ऐसे ही सिमिलर बनती जा रही है ना अप टू इन्फिनिटी तक, माइनस टू बाई थ्री है। अब देखिए कुछ टर्म्स अपने को नजर आ रही होगी। अगर मैं इसमें x माइनस वाई से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देता हूँ, इस इक्वेशन को मैं मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देता हूँ x माइनस वाई से, है ना, पूरी इक्वेशन को, तो क्या फर्क पड़ेगा, है ना। x माइनस वाई से मैंने मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया तो one by x minus y, ये तो अपने पास डिनोमिनेटर में है, ऊपर क्या बनेगा देखो x square minus y square बनेगा, तो यहां बन गया अपने पास x square minus y square, ये क्या बन जाएगा x माइनस वाई इंटू ये, तो ये बनेगा x cube minus y cube, ये क्या बनेगा अपने पास x four minus y four. ऐसे ही सिमिलर अब तो दिखने लग गया अपने को, इनफाइनाइट तक जा रहा है ना, माइनस टू बाई थ्री। अब ये एक इनफाइनाइट जीपी बन गई, तो one upon x minus y, x minus y, अब दो अलग अलग जीपी में कन्वर्ट कर लें अपन को, एक term x square x cube x four x five, तो जीपी का फर्स्ट टर्म जिसे मैंने अलग अलग दो जीपी बना लिया, तो x square x cube x four, तो ये इसका फर्स्ट टर्म तो एक्स स्क्वायर आएगा और कॉमन रेशियो है वो एक्स है ना, तो वन माइनस एक्स आएगा, माइनस ऐसे ही y square y cube y four, तो ये y square upon one minus y आएगा।
तो ये आया अपने पास, और एक एक्सप्रेशन अपने को गिवन था माइनस टू बाई थ्री। अब चाहे तो थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लें एलसीएम, या फिर डायरेक्ट अपने को वैल्यू पता है x की वैल्यू वन बाई टू, वाई की वैल्यू वन बाई थ्री है ना, तो डायरेक्ट सब्सटीट्यूट कर देते हैं ना। तो पुट x इक्वल टू अपने पास यहाँ कर देते हैं x बराबर वन बाई टू और y की वैल्यू वन बाई थ्री पुट कर दी जाए। अब सिंप्लीफाई कर सकते हो यहाँ पर x की वैल्यू वन बाई टू तो one by four, one minus one by two, one by two है ना, y बराबर अपने पास वन बाई थ्री है, वन बाई नाइन हो जाएगा, one minus one by two by three हो जाएगा माइनस टू। तो ये आप सिंप्लीफाई करोगे x की वैल्यू पुट करके, तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ ना वैल्यू जो भी है, देखते हैं। तो ये आएगा अपने पास सिंप्लीफाई करने पर फोर बाई थ्री आएगा ना। तो यहाँ से इंप्लाई कर सकते हैं अल्फा बराबर फोर है और बीटा बराबर थ्री है, तो यहाँ अपन बोल सकते हैं अल्फा प्लस बीटा जो बोला है अपने पास सेवन है ना, तो alpha plus beta equal to seven है, तो आंसर फोर है। ओके, डायरेक्ट वैल्यू पुट करना, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना ना, ज्यादा डायरेक्ट सोल्व कर दें यहाँ पर वन बाई टू और ये वन बाई थ्री, सिंप्लीफाई कर लीजिए ना, वो माइनस टू बाई थ्री भी है। ओके, तो अल्फा प्लस बीटा, बस थोड़ा सा ये इसको एडजस्ट करना था तब जाके सीरीज अपने आप नजर आ रही है अपने को। ठीक है, तो इसका आंसर सेवन है। चलिए बच्चों नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं अपन, वेक्टर थ्री डी का है ना। तो वेक्टर थ्री डी का देखो क्वेश्चन देखते हैं, अच्छी फीलिंग आनी चाहिए। क्वेश्चन ऐसा आता है कि बनना ही बनना है ना, और वेक्टर थ्री डी के देखिए कम से कम चार क्वेश्चन तो बन ही जाते हैं। अभी अपने पास पूरे डेटा मिल नहीं पाए, पूरे क्वेश्चंस नहीं मिल पाते, लेकिन तीन या चार क्वेश्चन तो डेफिनेट आते हैं और बनने वाले होते हैं ना। तो देखते हैं प्लेन का क्वेश्चन है, लाइन और प्लेन से रिलेटेड है। तो a plane is passes through the point one comma one comma one और बी दे रखा है और सी दे रखा है, तो तीनों पॉइंट दे रखा है, तो एक प्लेन तो अपन फाइंड कर ही सकते हैं ना। And the line this intersect this plane at, तो प्लेन की इक्वेशन निकाल लें अपन, और लाइन दे रखी है, दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट पूछ रहा है पी है, तो पी निकल गया तो ओरिजिन से डिस्टेंस निकालनी है। तो एक सिंपल सी प्रॉब्लम है। तो इक्वेशन तीन पॉइंट से जाने वाला प्लेन अपन निकाल सकते हैं ना, तो तीन पॉइंट की अपन कॉप्लेनरिटी की कंडीशन लगा लें। तो एक जनरल पॉइंट मान लेते हैं अपन एक्स वाई जेड, तो एक्स वाई जेड मान ले तो सिंपल तो प्रॉब्लम यही लग रहा है। तो एक्स जो अपन मान लेते हैं, तो इक्वेशन ऑफ प्लेन निकालने के लिए क्या करें अपन, एक्स माइनस जीरो, तो एक्स वाई माइनस थ्री और जेड माइनस जीरो। तो ये एक तो ये हो गया ना, तीन वेक्टर को अपन कॉप्लेनर कर देना। तो एक पॉइंट अपन ने कोई भी ले लिया, डी ले लिया, तो सी डी निकाल लिया मैंने ना। अब वेक्टर ए डी निकाल लूं या कोई सा भी निकाल सकता हूँ, तो जीरो जीरो तो ये ज्यादा इजी लग रहा है ना। तो वन माइनस जीरो एसी निकाल लेता हूं मैं वेक्टर, तो वन माइनस जीरो तो वन आएगा ना, फिर वन माइनस थ्री तो माइनस टू और वन माइनस जीरो तो वन आएगा ना। तीसरा इससे निकाल लें, बीसी निकाल लें, कोई सा भी वेक्टर ले सकते हैं, तो minus two three minus three zero और टू माइनस जीरो बराबर जीरो। मैंने तीन वेक्टर को कॉप्लेनर कर दिया है ना, एक पॉइंट ले लिया मैंने डी ले लिया, जिसके पॉइंट क्या ले लिया, एक्स वाई जेड ले लिया। तो एक तो मैंने ले लिया कि सी डी, एक वेक्टर ले लिया ए सी और एक वेक्टर ले लिया मैंने बी सी, तीन वेक्टर को कॉप्लेनर कर दिया। कॉप्लेनर कंडीशन आपको पता है कि बराबर जीरो होता है ना, तो सिंप्लीफाई कर लें इसको यहाँ पर अपन, तो x तो minus four y minus three है ना, तो कितना आएगा टू और प्लस टू फोर आएगा, प्लस जेड कितना माइनस फोर आएगा, बराबर जीरो है। तो माइनस फोर से डिवाइड कर देना, फोर सभी में कॉमन आ रहा है, तो कितना आएगा, ये माइनस फोर से किया एक्स किया, तो माइनस फोर से किया तो प्लस वाई माइनस थ्री आएगा और ये प्लस जेड आएगा ना। तो ये आ गया अपने पास plane x plus y plus z equal to three, ये अपने पास इक्वेशन ऑफ प्लेन आ गई। अब अपने को क्या है, प्लेन और लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड करना है ना, तो लाइन तो अपने पास गिवन है, तो इस लाइन पर इनफाइनाइट पॉइंट है, तो एक पॉइंट अपन एज्यूम कर लेते हैं ना। तो क्या करते हैं, एज्यूम करने के लिए बराबर अपन लेमडा ले लेते हैं ना। तो ये अपने पास है x minus one by two minus two है, बराबर y plus two upon minus one equal to z by four. तो एक पॉइंट फाइंड करने के लिए अपन मान लिया इस पर लेमडा है ना, x minus one by two, तो कितना आएगा x बराबर अपने पास माइनस टू लेमडा। तो इस पर कोई भी एक पॉइंट ले लिया है ना, वो क्या है, इंटरसेक्शन पॉइंट है। तो P point है अपन ने उसको एज्यूम कर लिया, तो minus two lambda plus one minus lambda minus two और फोर लेमडा। अब पॉइंट P कहाँ लाई करता है, इंटरसेक्शन पॉइंट है प्लेन का, तो P lies on the plane, इस प्लेन पर लाई करेगा, तो इसको सेटिस्फाई करा देना, तो P lies on plane, तो minus two lambda plus one plus ये भी आएगा minus lambda minus two plus four lambda equals to three. तो कितना आया माइनस थ्री प्लस फोर, तो यानी लेमडा। और वैल्यूज देखते हैं, तो वन और ये माइनस टू है ना, तो माइनस वन तो बराबर फोर आएगा, तो ये अपने पास फोर आ गया ना। तो लेमडा अपने पास मिल गया माइनस फोर, तो पी पॉइंट अपने को मिल गया, पी के कोऑर्डिनेट अपन को मिल गया, माइनस फोर रखे ना, लेमडा की वैल्यू फोर रखे तो माइनस एट प्लस वन तो माइनस सेवन और माइनस सिक्स और सिक्सटीन। अब अपने को क्या निकालना है, then distance of P from the origin, तो ओपी फाइंड करना है ना, तो ओपी इक्वल्स टू ओरिजिन से डिस्टेंस निकालना है तो forty nine plus thirty six plus two fifty six, तीनों को ऐड कर दीजिए ना, तो क्या मिलेगा सिक्स सिक्स ट्वेल्व और नाइन ट्वेंटी वन, तो ये थ्री फोर्टी वन है ना। तो ओपी बराबर अपने पास थ्री हंड्रेड फोर्टी वन का रूट है ना, तो आंसर फर्स्ट है। तो एक सिंपल सी प्रॉब्लम थी जिसकी अपन खूब प्रैक्टिस कर चुके हैं। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखते हैं। इंटीग्रेशन का है ना, डेफिनेट इंटीग्रेशन का है। तो देखिए बच्चों जीरो से वन में दे रखा है अपने को, डेफिनेट इंटीग्रेशन है जिसकी लोअर लिमिट जीरो और अपर लिमिट वन है, d x five plus two x minus two x square one plus e two minus x. इसका जो इंटीग्रेशन अपने को दे रखा है ना, one by alpha log alpha plus one by beta, तो फाइंड करा रहा है अल्फा फोर माइनस बीटा फोर की वैल्यू फाइंड करा रहा है। तो ये इंटीजर टाइप में होगा, तो वैल्यू देखते हैं अपन क्या आ रही है ना। तो ये इंटीग्रेशन को अपन आई ले लेते हैं, आई इक्वल्स टू जीरो से वन डी एक्स, तो five plus two x minus two x square one plus e two minus four x d x है ना। इसको आई एज्यूम कर लिया अपन। देखिए अब देखिए यहाँ प्रॉपर्टी, जब अपने को कुछ पता नहीं लगता है तो किंग प्रॉपर्टी अपने को काम आती है ना। तो क्या होती है, ए माइनस एक्स से रिप्लेस कर देते हैं ना, a plus b minus x से। तो एक्स की जगह मैं क्या कर दूं, वन माइनस एक्स से रिप्लेस कर देता हूं सभी जगह। तो ये आएगा अपने पास integration d x five plus two one minus x minus two one minus x का whole square into one plus e की power two minus four one minus x. तो किंग प्रॉपर्टी मैंने यूज करी है ना।
सिंप्लीफाई कर लें इसको, लिमिट अपने पास जीरो टू वन है, तो डी एक्स क्या आएगा फाइव, और ये प्लस टू माइनस टू तो ये फाइव ही आएगा ना, ये माइनस टू एक्स और यहाँ पर माइनस का फोर एक्स, माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा, तो यहाँ प्लस का टू एक्स और माइनस टू एक्स स्क्वायर, ये प्लस का आएगा तो माइनस टू एक्स स्क्वायर, तो ये टर्म तो वापस वही बन गई है ना, ये वाला वन प्लस ई की पावर माइनस टू और प्लस का फोर एक्स, ये बन रहा है ना। तो किंग प्रॉपर्टी मैंने यूज करी, तो देखिए यहाँ पर देखने में लग रहा है ये टर्म तो अपना सेम ही बन गया ना, तो ये टर्म्स क्या बना अपने पास वन प्लस ई की पावर वन बाई ई, ई की पावर लिख सकते हैं अपन टू माइनस फोर एक्स, तो ये टर्म्स क्या आएगा ऊपर जाएगा ना। अब दोनों को क्या कर दें अपन ऐड कर दें तो क्या होगा ना, ये दोनों टर्म्स को अपन को ऐड कर देना है, ये आई है आई है, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके ना, तो ये वन अपॉन तो ऊपर चला जाएगा, ई की power two minus four x चला जाएगा, तो दोनों का जब एलसीएम लेंगे तो दोनों टर्म्स तो दोनों सेम है डिनोमिनेटर, तो ऊपर क्या बन जाएगा ये कैंसिल आउट होकर ये बनेगा अपने पास zero to one d x upon five plus two x minus two x square, बाकी टर्म्स कैंसिल आउट हो जाएगा ना दोनों को ऐड करने पर, तो ये कितना होगा अपने पास टू आई हो जाएगा ना। ये क्या किया मैंने ऐड किया है ना, वन और टू को ऐड किया है ना, यहाँ लिख सकता हूं मैं कि वन प्लस टू से है ना, दोनों को ऐड कर दिया, तो two i equal to zero to one five plus two x minus two x square. Okay, अब क्या कर सकते हैं इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाकर अपन सिंप्लीफाई कर सकते हैं ना। तो यहां से क्या करें अपन two i equals to one by two, two common ले लेते हैं अपन यहाँ पर है ना, माइनस का भी ले लेते हैं जीरो टू वन में डी एक्स, तो ये बनेगा अपने पास माइनस टू एक्स ले लिया अपन ने, तो एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और प्लस फाइव बाई टू है ना, तो माइनस फाइव बाई टू आएगा। तो ये किसका परफेक्ट स्क्वायर बन गया, ये minus one by two zero to one d x.
तो ये बना अपने पास एक्स स्क्वायर माइनस एक्स। तो क्या करना पड़ेगा अपने को, वन बाई फोर एड और सब्ट्रैक्ट कर देते हैं ना, तो माइनस वन बाई फोर किया है ना, तो कितना आएगा eleven minus one by four, तो इलेवन बाई फोर होगा, माइनस टेन बाई फोर तो minus five by two. Perfect square बनाना आता ही है, है ना, इसका हाफ किया और उसका स्क्वायर एड सब्ट्रैक्ट कर दिया और कैलकुलेट कर लिया मैंने ना, तो क्या बनाया एक्स माइनस, तो minus one by two zero to one d x upon x minus one by two का होल स्क्वायर और minus root eleven by two का होल स्क्वायर। इस माइनस से अपन मल्टीप्लाई कर सकते हैं वापस, तो one by two zero to one है ना, तो डी एक्स, तो रूट इलेवन बाई टू का whole square minus x minus one by two का होल स्क्वायर। तो अभी तो फॉर्मूला आपको याद ही होगा, one by two a square minus a square है ना, तो क्या होगा वन बाई टू, इधर टू आई है ध्यान रखना है ना, टू आई इक्वल टू क्या होता है formula one by two a, one by two a, a कितना है अपने पास root eleven by two L N mod में है ना ए प्लस एक्स, तो root eleven by two plus x minus one by two upon root eleven root eleven by two minus x minus one by two. जो अपने पास जो लिमिट है वो क्या है अपने पास जीरो से वन है ना, तो जीरो से वन में पुट कर देना, ये टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा ना, तो टू आई ये टू से टू कैंसिल आउट हो गया ना। अब लिमिट रख देना, x बराबर अपन वन रख देंगे तो क्या आएगा root eleven by two plus one आएगा, root eleven by two plus one by two आएगा ना, ये root eleven by two plus, तो two i equal to one by two root eleven. अब देखिए वन रखेंगे तो क्या आएगा, वन रखने पर अपने पास आएगा root eleven by two plus one by two, तो ये आएगा L N root eleven by two plus one by two.
अपॉन में root eleven by two minus one by two, one रख दिया ना। अब जीरो रखेंगे तो क्या आएगा, माइनस जीरो रखेंगे अपन, है ना, तो जीरो रखेंगे तो क्या आएगा, रूट इलेवन बाई टू, ये भी क्या आएगा अपने पास माइनस में, थोड़ा सा कैलकुलेशन थोड़ा सा लेंदी हो रहा है, तो ये अपने पास माइनस, ये भी अपने पास आ गया one minus one by two L N, और जीरो रखने पर ये माइनस में आएगा ना, तो root eleven by two minus one by two upon root eleven by two plus one by two, ये माइनस था सॉरी, यहाँ पर this two I minus this minus this equal to नहीं है यहाँ पर, है ना, माइनस है, तो यहाँ माइनस है ना, तो टू आई इक्वल टू कितना हो गया अपने पास, देखिए वन बाई टू रूट तो टू आई तो अपने पास कॉमन है ही सही, one by two root eleven, और ये L N B this minus this, तो ये अपॉन में जाएगा तो ये स्क्वायर हो जाएगा ना, तो ये बनेगा अपने पास L N root eleven plus one by root eleven by two का होल स्क्वायर है ना, तो ये टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा ना, तो I equals to, तो I equal to one by, ये टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा ना, तो ये पर ये वाला टू आएगा तो two root eleven L N. अब यहाँ क्या कर सकते हैं देखो अपन, है ना, ये टू तो टू कैंसिल आउट हो गया, तो अब क्या है रूट इलेवन माइनस वन को अपन मैं इससे मल्टीप्लाई डिवाइड रेशनलाइजेशन कर देता हूँ, तो ये एक स्क्वायर बनेगा वापस रूट इलेवन प्लस वन का, और नीचे क्या आएगा टेन आ जाएगा ना, तो इसको अपन क्या करें कि root eleven plus one plus one by ये टेन बनेगा, तो मैं वापस रूट में ले लेता हूँ ना, तो ये टू वाला इसका कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये टू इससे कैंसिल आउट हो जाएगा ना, तो ये रूट इलेवन है ना, तो ये मिला अपने को ना, तो क्या मिला अपने को, इसी आप कंपेयर कर लें तो अल्फा बराबर अपने पास है रूट इलेवन और बीटा बराबर है अपने पास रूट टेन, तो अल्फा की पावर फोर बीटा की पावर फोर अपन फाइंड कर सकते हैं ना। कितना आएगा, देखो अल्फा स्क्वायर हो गया अपने पास रूट इलेवन है, अपने पास अल्फा बराबर रूट इलेवन है, तो अल्फा स्क्वायर इलेवन है, तो अल्फा की फोर फोर, अल्फा की पावर फोर कितना हुआ अपने पास वन ट्वेंटी वन, और बीटा कितना हुआ अपने पास रूट टेन है ना, तो ये हंड्रेड हो गया बीटा की पावर, तो वन ट्वेंटी वन माइनस ये, तो ये कितना हो गया अपने पास यहाँ से, है ना, स्पेस नहीं है तो मैं बोल रहा हूँ direct, alpha four minus beta four, तो one twenty one minus beta four है ना हंड्रेड, तो कितना हुआ ट्वेंटी वन हुआ। ओके, तो बस यहाँ कंपेयर करना है ना, तो अल्फा ये है अपने पास और बीटा ये है ना, तो ये टू से पहले तो ये टू कैंसिल आउट हुआ, फिर मैंने रेशनलाइजेशन किया तो ये टू नीचे आएगा, वो कैंसिल आउट होगा। यहाँ कैलकुलेशन पर ध्यान देना है ना, थोड़ा सा बनाना अपने को अरेंजमेंट। तो रेशनलाइजेशन करेंगे तो टेन माइनस वन टेन आएगा, मैंने रूट में कर दिया ना, क्योंकि ये टू फिर स्क्वायर मैंने यहाँ से काटा, एक और टू आएगा जो इससे काटा, तो ये अपने पास है वन ट्वेंटी वन माइनस हंड्रेड, तो ये अपने पास आ गया अपने पास, तो ट्वेंटी वन आंसर है। ओके, तो नेक्स्ट प्रॉब्लम है मैट्रिक्स का है। तो matrix A having the order m such that determinant given है अपने को m की power minus n, then value of the n adjoint adjoint M A पूछ रहा है, है ना, ऑर्डर दे रखा है इसका m order का है ना, तो अपने को पूछ रहा है कि n n एडजॉइंट फिर एडजॉइंट m है, प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन है, का डिटरमिनेंट पूछ रहा है ना। तो देखिए अपन ने जब भी कोई भी डिटरमिनेंट से अगर मान लीजिए कुछ लेमडा होता है तो बाहर निकलता है, तो जो उसका ऑर्डर होता है ना उसकी पावर वो जाता है। तो यहाँ एम ऑर्डर का तो एन की पावर एम जाएगा ना, तो एन को बाहर निकाल रहा हूँ मैं, तो एन की पावर ऑर्डर एम है तो एम जाएगा ना। अब ये बचा अपने पास एडजॉइंट एडजॉइंट एम ए, ये प्रॉपर्टी पता होगी आपको, एन की power m, adjoint adjoint A जो होता है वो क्या होता है, डिटरमिनेंट ए की पावर एन माइनस वन का होल स्क्वायर होता है ना। ऑर्डर जब एन होता है तो यहाँ ऑर्डर एम है, तो यहाँ आएगा अपने पास एम ए की पावर कितना, एम माइनस वन का होल स्क्वायर। ओके, प्रॉपर्टी लगाई है मैंने ना कि डिटरमिनेंट ए की पावर एन माइनस वन का होल स्क्वायर होता है जब एन ऑर्डर होता है, तो यहाँ ऑर्डर अपने पास एम है तो एम माइनस वन का होल स्क्वायर। अब यहाँ से बाहर निकालेंगे एम, तो वापस एम की पावर कितना है अपने पास, एम की पावर एम जाएगा ना, तो ये एन की पावर एम, तो ये एम की पावर एम, अब ये पावर तो ऊपर आएगी सही, तो ये एम माइनस वन का होल स्क्वायर, और ये है अपने पास डिटरमिनेंट ए की पावर एम माइनस वन का होल स्क्वायर।
तो ये अपने पास है n की पावर m और m की पावर कितना हो गया, m into m minus one का whole square. Determinant a given है अपने को, है ना, तो m की पावर कितना है, ये भी डिटरमिनेंट भी m की पावर माइनस n इंटू इसकी होल पावर है तो ये भी मल्टीप्लाई में होगी, तो m माइनस वन का होल स्क्वायर। तो बस सिंप्लीफाई हो गया, n की पावर m, अब ये m की power m minus one common whole square common आ रहा है ना, तो ये बना m माइनस एन, तो यही है ना। तो देखिए यहाँ पर n की पावर m, m की पावर n की पावर m है ना, n की पावर m और m की पावर m माइनस वन का whole square m minus n, तो ऑप्शन फोर है। सब में थोड़ा सा डिफरेंस, यहाँ n माइनस एम है ना, इसमें n n है, इसमें m, थोड़ा चेंज है, यहाँ पर m की पावर n है, तो देखना थोड़ा ध्यान से देखना है यहाँ पर, क्योंकि पूरा सोल्व करने के बाद भी हो सकता है गलत हो जाए ना, ऑप्शन को थोड़ा ढंग से देखना है ना। तो सिंपल सी प्रॉब्लम थी, प्रॉपर्टी बेस्ट प्रॉब्लम है, तो आंसर फोर्थ है ना। तो नेक्स्ट प्रॉब्लम है, तो नंबर ऑफ सर्किल्स है, number of common tangents of the circles this and this. तो नंबर ऑफ टेंजेंट के लिए आप कंडीशन है पता होगी आपको कि सेंटर्स फाइंड करते हैं, उनके बीच के डिस्टेंस निकालते हैं ना। तो अगर C one C two greater than R one plus R two है तो कितना होता है सेंटर से बीच की डिस्टेंस, तो नंबर ऑफ टेंजेंट फोर होती है। ऐसे थ्री के लिए कंडीशन है सी वन सी टू बराबर R one plus R two, तो यहाँ अपने को सेंटर निकालना पड़ेगा ना। तो सेंटर क्या है अपने पास, सी वन फर्स्ट सर्किल का जो सेंटर है वो thirteen by two comma fifteen by two है ना, और जो रेडियस है आर वन क्या होता है G square plus F square, तो यानी कि one sixty nine by four plus two two five by four minus thirteen, तो कितना हो गया है one sixty nine plus two two five minus fifty two divide by four. ठीक है, तो कितना मिलेगा अपने को, सब्ट्रैक्ट कर देना, ऐड कर देते हैं अपन यहाँ, कितना हुआ फाइव और नाइन फोर्टीन और टू और सिक्स एट और nine three minus fifty two divide by four.
तो कितना मिला अपने को, टू फोर और थ्री डिवाइड बाई फोर है, तो कितना आएगा, टू से डिवाइड कर दें तो वन सेवन वन और डिवाइड बाई टू तो लगभग एट्टी फाइव है ना, वन सेवेंटी वन समथिंग है, तो एट्टी फाइव तो लगभग लगभग नियर अबाउट अपन बोल सकते हैं नाइन पॉइंट समथिंग है ना, नाइन पॉइंट टू समथिंग है। सी वन है ना, तो सी टू तो फाइंड कर सकते हैं अपन, सेंटर सेकंड सर्किल का कितना है इसका, थ्री कॉमा थ्री है सेंटर, अच्छा डाटा है इसका, और रेडियस are to बराबर है ना, कितना नाइन प्लस नाइन और plus seven, eighteen plus seven twenty five, तो ये तो बहुत अच्छा है, फाइव आया अपने पास। डिस्टेंस तो अपने पास सी वन सी टू है, अपने पास सी वन आर वन है, are to है और ये है, तो अपन डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स निकाल लेना, तो सी वन सी टू बराबर thirteen by two minus three का whole square plus fifteen by two minus three का होल स्क्वायर, तो कितना हुआ ये सिक्स यानी सेवन बाई टू, तो यानी कि forty nine by four plus nine तो एट्टी वन बाई फोर, तो eighty one fifty one thirty by four है ना, वन थर्टी डिवाइड बाई फोर यानी सिक्सटी फाइव, तो थर्टी टू पॉइंट समथिंग है, तो लगभग लगभग ये फाइव पॉइंट सेवन समथिंग है, फाइव पॉइंट सेवन समथिंग है ना। तो सी वन सी टू बराबर, तो क्या अपने पास अब R one plus R two तो कितना होगा अपने पास फोर्टीन है ना, तो अपन बोल सकते हैं कि C one C two, C one C two is less than R one plus R two है, ये तो फोर्टीन पॉइंट समथिंग हो गई है, और R one minus R two कितना होगा, R one minus R two है ना, तो four point some four point two something है, तो ये तो क्या है इससे छोटा है ना, तो लेस देन ये this greater than R one minus R two, R one तो फिक्स है वैसे ज्यादा है, मोड लगाने की जरूरत नहीं है। तो कितना नंबर ऑफ टेंजेंट आता है अपने पास कि अगर C one C two less than R one R two है ना, तो दोनों सर्किल क्या कर रहे हैं, वन इंटरसेक्टिंग कर रहे हैं, तो नंबर है ना, दोनों सर्किल क्या कर रहे हैं एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट की अपन बात करें तो कितनी आएगी नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट, तो नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट्स, अब कंडीशन याद होगी बच्चों को, टू आएगी ना, दोनों सर्कल इंटरसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, है ना, दोनों सर्कल, तो नंबर ऑफ जो कॉमन टेंजेंट आएगी इसमें और दूसरा सर्किल है सी टू, है ना, तो number of common tangent two आएगी, दोनों डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट आएगी। तो एक इजीली इजी प्रॉब्लम है, डेफिनेट बनना ही चाहिए था ना। तो आंसर है अपने पास थ्री है, टू है। तो नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं बच्चों, ये बाइनोमियल थ्योरम का क्वेश्चन है, multinomial a plus b x plus c x का होल स्क्वायर की पावर टेन, ये दे रखा है p of i x i and p of one दे रखा है। पी ऑफ वन मतलब एक्स में ये आई बराबर वन रखूंगा तो एक्स का कोफिशिएंट है ना पी ऑफ वन, और p of two x square का कोफिशिएंट दे रखा है अपने को। तो दो टर्म दे रखी है, then the value of a plus b plus c where a b c ये भी दे रखा है कि ये नेचुरल नंबर है। ओके, तो इसका अपन जनरल टर्म लिख लेते हैं ना, जब मल्टीनोमियल में लिखते हैं अपन तो जनरल टर्म क्या होगा इसका, जनरल टर्म की बात करते हैं ना, जनरल टर्म बराबर है ना, क्या लिखते हैं अपन सिग्मा में factorial ten upon R one factorial R two factorial R three factorial, और ए की पावर क्या आएगा R one, B x second term है इसकी पावर are to और सी एक्स स्क्वायर की पावर आर थ्री। ओके, तो R one plus R two plus R three बराबर टेन बी है ना, तो सिग्मा टेन फैक्टोरियल, यहाँ हुआ अपने R one factorial R two factorial R three factorial, A की पावर अपने पास आर वन है, बी की पावर कितना हो गया are to और सी की पावर आर थ्री है, एक्स की पावर यहाँ दिख ही रहा अपने को है ना, एक्स की power R two plus twice R three है। चलिए अपने को क्या निकालना है, देखो कोफिशिएंट ऑफ, यहाँ अपने को P1 दे रखा है ट्वेंटी, P1 का मतलब है कोफिशिएंट ऑफ एक्स, तो coefficient of x, coefficient of x मतलब P1 है, तो P1 कितना होगा अपने पास, तो यहां से दिख रहा है देखो अपने को कि ये क्या हो अपने पास, ये नेचुरल नंबर है, तो R1 को मैं नाइन ले लूँ, इसको वन ले लेता हूँ, इसको जीरो ले लेता हूँ ना, क्योंकि यहाँ नेचुरल नंबर भी है। यहाँ पर इसको अपन ने नाइन ले लिया, इसको वन ले लिया, और ये तो ये अपने पास आर वन, तो ten factorial upon nine factorial, R two को वन फैक्टोरियल और ये जीरो फैक्टोरियल, तो ए की पावर कितना नाइन और बी की पावर वन और सी की पावर जीरो, तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स मिलेगा ना।
बाकी टू करते ही तो फिर पावर नहीं मिलेगा ना, तो केवल एक ही केस मिलेगा अपने को। तो ये कितना गिवन है अपने को, ये गिवन है अपने को ट्वेंटी है ना, पी वन बराबर ट्वेंटी। तो यहाँ से बोल सकते हैं अपन ये फैक्टर नाइन से ये नाइन कटेगा तो टेन, तो ये आएगा टेन से ये टेन गया, ये ट्वेंटी तो डिवाइड किया तो अपन ने A nine into B equal to two. अब देखिए यहाँ पर एक चीज गिवन है अपने को, ए और बी और सी क्या है, नेचुरल नंबर है, तो ऐसा पॉसिबिलिटी दोनों का प्रोडक्ट नाइन कब आ जाए, तो एक ही पॉसिबिलिटी दिख रही है, ए बराबर तो वन, क्योंकि ए वन नहीं हुआ तो पावर नाइन है, फ्रैक्शन में जा नहीं सकता, तो ए की वैल्यू को तो वन होना पड़ेगा, तो बी बराबर टू। तो यहाँ से बोल सकते हैं अपन ए इक्वल टू वन और बी इक्वल टू टू, क्योंकि यहाँ ए बी जो दे रखा है सी वो नेचुरल नंबर है ना, तो इसलिए डायरेक्ट निकाल सकते हैं अपन ए बराबर वन बी बराबर टू। अब कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर निकालें ना, coefficient of x square equal to P two है। इसके लिए क्या क्या पॉसिबिलिटी बन सकती है अपने को कि ये नाइन हो जाए, ये टू हो जाए ना, ये एट हो जाए ना, टू तो तभी होगा, और ये जीरो हो जाए, तीनों का सम भी तो टेन होना चाहिए। तो ये हो गया अपने पास टेन फैक्टोरियल, आर वन बराबर एट हो जाए तो एट फैक्टोरियल, और ये टू हो जाए टू और जीरो हो जाए ये। तो ए की पावर कितना आएगा अपने पास आर वन, तो ए की पावर एट और बी की पावर टू, सी की पावर जीरो। या फिर और भी पॉसिबिलिटी बनती है ना, क्या हो जाए ए नाइन हो जाए, आ, ये are to कितना हो जाए अपने पास, आर वन तो नाइन हो जाए, ये जीरो हो जाए, ये वन हो जाए, तो ये अपने पास आर वन नाइन और जीरो और ये वन हो जाए, तब भी अपने पास एक्स स्क्वायर मिलेगा ना। तो ए की पावर नाइन, तो ये कितना आएगा ए नाइन, बी की पावर जीरो और सी की पावर वन है तो सी बनेगा। ये गिवन है अपने को कितना कोफिशिएंट ऑफ, तो ये टू फोर्टी गिवन है ना, तो यहाँ से फाइंड कर सकते हैं अपन, है ना। तो यहाँ से डिवाइड किया अपन ने तो ये कितना आएगा ten factorial ten into nine है ना, तो नाइन्टी बाई टू, यानी कि यहाँ से मिला अपने को ये फोर्टी फाइव ए एट और बी स्क्वायर प्लस ये ten into A square C equal to two forty. तो फाइव से डिवाइड हो रहा है ना, तो nine A square B square plus ten, तो डिवाइड किया अपन है ना, फाइव से डिवाइड किया है ना, तो फाइव से डिवाइड किया तो twice a square c equal to, तो ये फोर्टी एट। ओके, अब देखिए ए की वैल्यू तो अपने को पता है, बी की वैल्यू पता है ना, तो डायरेक्ट रख दें अपन ए और बी की वैल्यू पता है ना। ए की वैल्यू कितना है अपने पास, ए की वैल्यू तो वन है, बी की वैल्यू टू है, यहाँ से तो सी की वैल्यू मिल जाएगी अपने पास। ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू टू है ना, तो यहाँ पर ये एट है ना, ए बराबर वन रखा है ना, तो ये बी बराबर, तो थर्टी सिक्स प्लस ए बराबर वन है तो two c plus two c equal to forty eight. तो यहाँ से टू सी बराबर ट्वेल्व, तो सी बराबर सिक्स मिल गया ना। तो ए बी और सी अपने को तीनों पता है, कितना होगा तीनों का सम, ए बराबर वन है, बी बराबर टू और सी बराबर, तो नाइन हो गया ना। A plus b plus c nine है, तो टू टाइम्स पूछ रहा है ना, तो कितना हो गया अपने पास एटीन हो गया। तो two times of a plus b plus c बराबर कितना हो गया अपने पास एटीन, तो एटीन है ना, तो ऑप्शन फर्स्ट है। ठीक है, तो मल्टीनोमियल का क्वेश्चन है बाइनोमियल थ्योरम में, तो ये अपने पास है एटीन है। नेक्स्ट चलिए बच्चों देखिए, तो स्ट्रेट लाइन का क्वेश्चन है और सबसे सिंपल क्वेश्चन है, ऑर्थो सेंटर पूछा है, तीनों वर्टेक्स दे रखा है ना, तो इसमें तो बनना ही चाहिए आपको। तो कोई भी क्या होता है, देखो ऑर्थो सेंटर क्या होता है सभी को पता होगा, point of intersection of altitudes होता है ना। तो कोई भी दो एल्टीट्यूड निकालकर उनका इंटरसेक्शन पॉइंट अपन फाइंड कर लें, है ना। दो एल्टीट्यूड निकाल लें, तीनों वर्टेक्स अपने को पता है, तो ये वर्टेक्स अपने को पता है, ये ट्रायंगल है अपने पास कोई भी ए बी और सी है, ए वन कॉमा टू है, बी है थ्री कॉमा माइनस फोर है और सी जो है जीरो कॉमा सिक्स है। तीनों वर्टेक्स पता है, तो कोई भी दो एल्टीट्यूड निकाले ना, तो ऐसे जाने वाला ये एल्टीट्यूड, ये ए और ये डी मान लिया मैंने। तो स्लोप ऑफ क्या आएगा, बीसी आएगा, जो स्लोप होगा बीसी का, उसका एडी का स्लोप क्या होगा, उसके परपेंडिकुलर होगा। तो एम अपन बीसी निकाले ना, स्लोप ऑफ बीसी, तो बीसी का स्लोप है अपने पास six plus four upon six minus zero minus three, तो ये आया अपने पास टेन बाई माइनस थ्री। तो स्लोप ऑफ एडी AD का स्लोप होगा कितना होगा अपने पास, थ्री बाई टेन है ना। तो इक्वेशन ऑफ एडी निकाल सकते हैं ना। तो इक्वेशन ऑफ एडी, कोई भी दो एल्टीट्यूड निकाले ना, एडी अपने पास पता है ए से जा रहा है और इसका स्लोप यहाँ से लेना है ना। तो एडी की जो इक्वेशन आएगी क्या आएगी अपने पास, y minus two equal to slope है थ्री बाई टेन और x माइनस वन है, तो ये थ्री वाई टेन वाई हो जाएगा ना। तो ten y minus twenty equal to three x minus three, तो ten y equal to three x plus seventeen. ये इक्वेशन फर्स्ट मिल गया ना, एल्टीट्यूड फर्स्ट मिल गया, ten y equal to three x plus seventeen. अब ऐसे ही कोई सा भी एक और एल्टीट्यूड निकाल लें, दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट निकाल लेंगे। तो दूसरा एल्टीट्यूड कौन सा भी निकाल सकते हैं अपन, तो एल्टीट्यूड ये बी से जाने वाला निकाल लें या सी से जाने वाले निकाल लें, कोई सा भी एल्टीट्यूड निकाल सकते हैं ना। तो equation of slope of A B निकाल लेते हैं ना। तो ए बी का स्लोप कितना होगा, तो टू माइनस फोर है तो प्लस फोर है ना, two four one minus three, तो ये मिला अपने को six by minus two minus three मिला। तो स्लोप ऑफ क्या होगा अपने पास, ये वाला एल्टीट्यूड निकाल रहा हूँ, तो ये अपने पास ऑर्थो सेंटर है ना, तीनों उसका परपेंडिकुलर है, पर दो एल्टीट्यूड से अपन निकाल सकते हैं ना। तो ये ई है ना, बी ई और ये सी एफ। तो मैंने फाइंड किया है ए बी का स्लोप है ना, तो अपन एल्टीट्यूड सी एफ निकाल लेंगे ना। तो एक equation of altitude C F, तो कहाँ से जा रहा है, जीरो कॉमा सिक्स से जा रहा है, तो y minus six equal to slope यहाँ से लेना है ना, ए बी का परपेंडिकुलर, तो इसका माइनस थ्री तो one by three x minus zero, तो three y minus eighteen equal to x, तो three y equal to x plus eighteen, ये इक्वेशन सेकंड है। अब दो इक्वेशन है, दोनों को सोल्व कर लीजिए ना। x की वैल्यू पुट कर दें यहाँ पर थ्री वाई माइनस एटीन, तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड दोनों को सोल्व कर लीजिए, सिंप्लीफाई है ना। तो x इक्वल टू मिलेगा आपको, x इक्वल टू मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ माइनस वन ट्वेंटी नाइन और y equal to minus thirty seven.
ये सोल्व किया, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से भी सोल्व कर सकते हैं अपन डायरेक्ट, तो कैसे भी जैसे भी आप सोल्व करना आता है निकाल सकते हैं ना, डायरेक्ट एक्स की वैल्यू रख सकते हैं थ्री वाई माइनस एटीन, तो जैसे भी सोल्व करें ना, तो ये थर्टी सेवन और ये माइनस वन ट्वेंटी नाइन, तो आंसर है अपना फर्स्ट है। नेक्स्ट देखते हैं, एरिया का क्वेश्चन है बच्चों ना, area of the region bounded by the curve two y square. तो एक तो पैराबोला है ना, पैराबोला तो बच्चा फैमिलियर होता है ना, अधिकतर क्वेश्चन में पैराबोला के ही से रिलेटेड ही एरिया आता है। तो टू वाई स्क्वायर बराबर three x and the line x plus y बराबर थ्री एंड वाई बराबर zero, exclude area of the circle. तो इस सर्किल के बाहर के एरिया की बात कर रहा है वो ना, जिसका सेंटर क्या है थ्री कॉमा जीरो और रेडियस है रूट टू है, ठीक। तो एक तो पैराबोला और ये लाइन से रिलेटेड है ना, तो पैराबोला तो इजीली बना सकते हैं, वाई स्क्वायर बराबर थ्री बाई टू एक्स, तो ये तो अपने पास स्टैंडर्ड पैराबोला है, वाई स्क्वायर इक्वल टू ना, y square equal to three by two into x, तो ये अपने पास पैराबोला है। तो इधर फिगर में बना देता हूँ कौन सा एरिया निकालना है अपने को। तो ये कर्व है अपने पास y square equal to three by two x, और लाइन बोल रहा है कि x प्लस वाई बराबर थ्री है, x plus y equal to three है, और सर्किल है जिसका सेंटर कितना है थ्री कॉमा टू है ना, तो ये सर्किल है तो जिसका सेंटर वन टू और थ्री है, रूट टू है ना, तो ऐसा कुछ सर्किल है, तो इसका सेंटर है थ्री कॉमा जीरो है, और एक लाइन है, तो ये वाली लाइन है x प्लस वाई, ये लाइन है x plus y equal to three. अब क्या बोल रहा है वो कि एरिया इन दोनों से बाउंडेड तो निकालना है, पैराबोला और लाइन से बाउंडेड है, लेकिन सर्किल में नहीं आना चाहिए। तो कौन सा एरिया निकालना पड़ेगा अपने को, ये वाला एरिया ना, ये वाला एरिया अपन को फाइंड करना है ना। तो ये दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट निकाल लें पहले तो अपन, ये इंटरसेक्शन पॉइंट निकाल लें ना, दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट। तो ये तो लाइन है अपने पास वाई स्क्वायर बराबर three by two x parabola है, और एक लाइन है एक्स प्लस वाई बराबर थ्री है ना।
तो इजीली अपन पुट कर सकते हैं यहाँ पर x की वैल्यू पुट कर दें, है ना, कितना है अपने पास थ्री माइनस वाई पुट कर देना। तो देखो डायरेक्ट दिख ही रहा है अपने पास कि ये पॉइंट आएगा three by two comma three by two, दोनों का सम थ्री है, इसको भी सेटिस्फाई कर रहा है three by two, nine by four है ना, तो थ्री बाई टू आ गया, तो three by two comma three by two. तो यहाँ से यहाँ तक एक्स एक्स से बाउंडेड निकालना, तो जीरो से लेकर मैं यहाँ तक थ्री बाई टू तक तो क्या कर दूँ, पैराबोला और एक्स एक्स से बाउंडेड एरिया निकाल लेता हूँ, उसके बाद देखते हैं ना। तो रिक्वायर्ड जो एरिया है ना, ए बराबर एरिया जीरो से थ्री बाई टू तक पैराबोला से बाउंडेड आएगा ना, पैराबोला और एक्स एक्स से, तो y बराबर कितना आएगा अपने पास root three by two, root three by two, root two आएगा ना, इंटू रूट एक्स प्लस अपने को रिक्वायर्ड एरिया ये निकालना है। तो क्या करूं मैं, यहाँ से यहाँ तक ये पूरा ट्रायंगल का एरिया निकाल लेता हूँ, उसमें से ये सेक्टर का एरिया माइनस कर देंगे ना, तो इस ट्रायंगल का एरिया ना, ट्रायंगल अपने पास कुछ भी नाम दे दें, ये ये पॉइंट क्या है, ओ है, ये ए है, ये बी है और ये सी है। तो area of triangle A B और सी की बात कर रहा हूं मैं ना, area of triangle A B C निकाल लेता हूँ। तो कितना होगा ये एक बी ए बी सी का एरिया तो निकाल ही जाएगा one by two base into height. तो ये point three by two comma zero, तो ये थ्री बाई टू, हाइट भी थ्री बाई टू है ना, तो base into height three by two into three by two, तो इसमें पूरा आ गया। तो माइनस एरिया ऑफ सेक्टर, ये पॉइंट कुछ भी नाम दें अपन, डी है ये ई है, तो minus area of sector D C E, D C और ई का माइनस करना है ना। अब ये से कहा इंटीग्रेशन तो कर ही सकते हैं अपन, तो ये root three by two by root two है, रूट एक्स का एक्स की पावर कितना है one by two plus one, तो एक्स की power three by two upon three by two, limit है अपने पास जीरो से three by two plus nine by eight minus area of sector अपन जानते हैं one by two R square theta, तो आर कितना है इसका रूट टू है, तो आर स्क्वायर और थीटा है, थीटा कितना है, ये लाइन तो वाई बराबर एक्स प्लस वाई है, तो ये एंगल तो कितना बनेगा अपने पास पाई बाई फोर, तो आर स्क्वायर थीटा ना पाई बाई फोर।
तो सिंप्लीफाई कर लेना। तो x की वैल्यू अपन थ्री बाई टू रखेंगे तो three by two into root three by two ना, कैंसिल आउट हो गया, तो ये तो क्या बचेगा अपने पास थ्री बाई टू, जीरो रखेंगे तो जीरो आ गया है ना, प्लस नाइन बाई एट और माइनस टू से टू गया तो पाई बाई फोर आएगा। एलसीएम ले लें अपन एट, तो कितना आएगा four twelve plus nine twenty one minus two pi. तो ये अपने पास ए मिल गया ना। अब पूछ रहा है अपने पास, क्या पूछ रहा है, four times pi plus four a की वैल्यू पूछ रहा है ना, तो इसमें रख दें ए की वैल्यू अपने पास पाई प्लस फोर है ना, तो आप डायरेक्ट ए मिल गया तो अपने पास फोर प्लस पाई ए रख देते हैं। तो नाउ फोर टाइम्स पूछ रहा है pi plus four a, four a कितना होगा अपने पास twenty one minus two pi है ना, फोर पाई, तो यह टू हो जाएगा। तो ये फोर एलसीएम लेंगे तो टू पाई से टू पाई कैंसिल आउट हो गया ना, तो ट्वेंटी वन बाई टू, तो ये आ गया अपने पास फोर्टी टू। तो इसकी वैल्यू अपने पास कितनी है, फोर्टी टू है ना, तो आंसर थर्ड है। तो ये बेसिकली अपने हमने क्या किया, पहले यहाँ से यहाँ तक तो पैराबोला का एरिया निकाला, उसके बाद ये पूरा मैंने ट्रायंगल का एरिया निकाल कर ये सेक्टर का माइनस कर दिया। ओके, अदरवाइज सर्किल को भी इंटीग्रेशन करना पड़ता, ठीक है।